Hello everyone, this is Muskan Jain and welcome back to your favorite channel Magnet Brains, जो आपको प्रोवाइड करता है क्वालिटी एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आज हम स्टार्ट करेंगे Molecular Basis of Inheritance का एक नया topic which is the transcription part 1। Transcription part 1 क्यों? देखो, सबसे पहले तो transcription के बारे में बात करते हैं, ठीक है। इससे पहले मैं आपको बता चुकी हूं Molecular Basis of Inheritance के अंदर कि transcription से पहले भाई आपने रेप्लिकेशन पढ़ा हुआ है, आपने पढ़ा हुआ है कि डीएनए ने रेप्लिकेट कैसे किया था। एक बहुत ही भाव खाने वाला हीरो था, ठीक है। कौन था वो हीरो? वो था DNA dependent DNA polymerase, right. DNA polymerase ने खाया था भाई बहुत ज्यादा भाव कि मैं तो फाइव डैश टू थ्री डैश ही काम करूंगा, इसके अलावा कहीं करूंगा ही नहीं, राइट। इस तरीके की कुछ कहानी अपन ने पढ़ी थी रेप्लिकेशन के बारे में। अब रेप्लिकेशन को पूरा हमने जब कंप्लीट कर लिया है तो आपको ये जानना जरूरी है कि रेप्लिकेशन से कहानी खत्म नहीं हो गई, उसके बाद आएगी एक और प्रोसेस और वो होगी transcription, ठीक है। अब transcription क्या है? रेप्लिकेट तो हो गया था डीएनए, उसने दो डॉटर स्ट्रैंड्स को तो बना ही दिया था, ठीक है ना। जो एक तरफ से कंटिन्यूअस बना था मैम, दूसरे वाले स्ट्रैंड में डिसकंटिन्यूअस बना था, उन्हें हमने डीएनए लाइगेज से जोड़ भी दिया था, फिर बच क्या गया? वही तो आज पढ़ना है कि transcription होता ही क्यों है, रेप्लिकेशन के बाद transcription का क्या मतलब है, इस प्रोसेस का रिलेशन क्या है, इस प्रोसेस में होता क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, यही तो आज पढ़ना है, ठीक है। देखो अब Part 1 और 2 में क्या पढ़ने वाले हैं, इसको दो पार्ट में क्यों डिवाइड किया है ये भी बता दूं। देखो ध्यान से पढ़ो, सबसे पहले तो देख लेते हैं कि प्रोसेस क्या है, ठीक है ना। सबसे पहले तो देख लेते हैं प्रोसेस क्या है। अच्छा, अप्रोच तो आपको पता ही है ना, स्ट्रेटजी तो याद है ना, कैसे पढ़ रहे हैं हम कि भाई पहले का कुछ भी बहुत ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, ठीक है। जो पढ़ा जो दिख रहा है बस उसको देखो, पढ़ो, समझो, बात खत्म, ठीक है। कुछ भी इधर उधर का सोचना नहीं, बाकी सारी चीजें अपने दिमाग से निकाल देना, ठीक है ना। रेप्लिकेशन के बारे में मैं आपको बता चुकी हूं कि रेप्लिकेशन कैसे हुआ था, बस वैसे ही आज आपको देखना है अबाउट the transcription. इस प्रोसेस में क्या होगा, इस प्रोसेस में कुछ अलग, कुछ बहुत ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें जो डीएनए रेप्लिकेशन से, ठीक है, डीएनए रेप्लिकेशन की बात नहीं कर रहे हैं अपन, कर लेते हैं सीधे transcription की बात, ठीक है। सीधे आज की बात करते हैं। जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन है ना, जो भी पूरी जेनेटिक इंफॉर्मेशन है भाई डीएनए के अंदर, ठीक है, हर एक स्ट्रैंड में, ठीक है, जब रेप्लिकेशन हुआ तो दो स्ट्रैंड बने। अब हर एक स्ट्रैंड में जो जन, जन, जेनेटिक इंफॉर्मेशन है उस स्ट्रैंड के अंदर, डीएनए के एक एक स्ट्रैंड के अंदर, उनको एक स्ट्रैंड की इंफॉर्मेशन एक आरएनए में और दूसरे स्ट्रैंड की दूसरे आरएनए में, क्योंकि आरएनए में तो एक ही स्ट्रैंड होता है, तो भाई इसीलिए उसकी इंफॉर्मेशन को आरएनए में कन्वर्ट कर दिया जाता है, कॉपी कर दिया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है मैडम? क्योंकि मैंने आपको बताया है आरएनए वर्ल्ड के अंदर कि आरएनए ही कर सकता है वो सारी की सारी प्रोसेसेस, ठीक है।
वो सारी की सारी प्रोसेसेस जो हमने पढ़ी थी कि भाई आरएनए करता है प्रोटीन का सिंथेसिस, ठीक है, आरएनए से ही प्रोटीन में, आरएनए से ही जब वो ट्रांसलेशन की प्रोसेस होती है किससे और उससे बनते हैं क्या प्रोटीन्स, ठीक है, अमाइनो एसिड्स पहले और फिर प्रोटीन वगैरह। तो ये पूरी की पूरी जितनी भी हमने सीरीज ऑफ इवेंट्स पढ़े हैं, ठीक है, सिर्फ हमने फंक्शंस पढ़े हैं अभी, उन प्रोसेसेस को कैसे करते हैं वो हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो ये जितने भी फंक्शंस आपने आरएनए के देखे हैं, ये सारे ही फंक्शंस कैसे हो सकते हैं भाई, आरएनए से हो सकते हैं। तो डीएनए की इंफॉर्मेशन को पहले आरएनए में कॉपी करना जरूरी है, क्योंकि काम वही करके देगा भाई, डीएनए करके नहीं देगा काम आपको, काम कौन करके देगा, आरएनए करके देगा। तो डीएनए की इंफॉर्मेशन को आरएनए पे चिपकाना पड़ेगा, इस कॉपी करने की प्रोसेस को कहते हो transcription. समझे? The process of copying genetic information from one strand of DNA into RNA is termed as transcription. Transcription बोल दिया, कोई दिक्कत नहीं है बोल दिया तो, लेकिन transcription बोल देने से बात खत्म नहीं हो जाएगी। अब इस प्रोसेस के अंदर, transcription की प्रोसेस के अंदर, जैसे रेप्लिकेशन में एक ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन था, एक रेप्लिकेशन फॉर्क थी, ठीक है, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज था, डीएनए लाइगेज था, इन सब चीजों की जरूरत पड़ी थी ना। सिमिलरली transcription को भी इन सब चीजों की जरूरत होगी, उसके लिए भी बहुत सारा कुछ एक पूरा मटेरियल होगा भाई जो उसको पूरा चाहिए। तो transcription की प्रोसेस में किन किन चीजों की जरूरत है, सबसे पहले हम आज वो देख लेते हैं, ठीक है। फिर इसकी जो मेन प्रोसेस है कि ये किस तरीके से करेगा, step by step initiation, elongation वगैरह वगैरह, सब कुछ हम देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। आज का मतलब पूरा का पूरा लेक्चर जो होने वाला है वो transcription का पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन आपको प्रोवाइड करने वाला है, और फिर उसकी प्रोसेस जो है वो बस बचेगी जो आप नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ोगे। समझे इतनी बात? चलो ले लेते हैं इंट्रोडक्शन, ले लेते हैं इंट्रोडक्शन। यहां पर, यहां पर आप समझोगे, ठीक है, transcription की डेफिनेशन तो हो गई क्लियर। <coughs> यहां पर प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी, ठीक है, यहां पर प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी यूज होगा, ठीक है, in the process of transcription. Transcription में और कुछ भी नहीं है, transcription में और कुछ भी नहीं है। transcription में डीएनए का एक स्ट्रैंड है जिससे इंफॉर्मेशन जो है आरएनए के स्ट्रैंड पे कॉपी की जा रही है, बस transcription में यही है, ठीक है। अब जब डीएनए की इनके एक स्ट्रैंड की इंफॉर्मेशन आरएनए पे कॉपी की जा रही है, ठीक है, डीएनए का एक स्ट्रैंड, ठीक है, इसकी इंफॉर्मेशन जब आरएनए पे कॉपी की जा रही है तो इस प्रोसेस को transcription कह रहे हैं। <coughs> और इस transcription की प्रोसेस में <coughs> यहां पर भी प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी यूज होता है, ठीक है, इस प्रोसेस में भी प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी यूज होता है। क्या है वो प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी, देखते हैं, ठीक है, क्या है कॉम्प्लीमेंटैरिटी का प्रिंसिपल देखते हैं। Except the adenosine complements now forms base pair with uracil instead of thymine, ठीक है। प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी क्या था, देखो कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर्स हमने पढ़े थे, कौन किसके साथ बॉन्ड बनाता है और कितने बॉन्ड बनाता है, ठीक है। आपके पास क्या क्या था, adenosine, guanine, cytosine and thymine.
चारों थे आपके पास, ठीक है, प्यूरिन्स एंड पिरामिडीन्स। एडेनिसिन, भाई एडेनिन के साथ कौन बॉन्ड बनाता है? थायमीन। कितने बॉन्ड बनाता है? दो हाइड्रोजन बॉन्ड। ग्वानिन कितने बॉन्ड बनाता है? तीन बॉन्ड बनाता है साइटोसिन के साथ, ठीक है, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड। साइटोसिन कितने हाइड्रोजन बॉन्ड बनाता है ग्वानिन के साथ? तीन हाइड्रोजन बॉन्ड। थायमीन कितने बनाता है एडेनिन के साथ? दो हाइड्रोजन बॉन्ड। इस तरीके से ये चलती है इनकी कॉम्प्लीमेंटैरिटी। लेकिन अगर यही बात किसके बारे में की जाए, किसके बारे में की जाए? आरएनए के बारे में, तो थायमीन की जगह क्या आ जाएगा हर बार? यूरेसिल। बस इतना होगा, मतलब प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी सेम रहेगा, बस आरएनए के केस में थायमीन की जगह आके बैठेगा यूरेसिल। कौन आके बैठेगा? यूरेसिल। बस, बस इतना चेंज आएगा, बस इतना चेंज आएगा किस केस में? आरएनए के केस में। बाकी प्रिंसिपल ऑफ कॉम्प्लीमेंटैरिटी पूरा सेम, <coughs> पूरा का पूरा सेम रहेगा, ठीक है। However, unlike in the process of replication which once set in, the total DNA of an organism gets duplicated, ठीक है। In transcription only a segment of DNA and only one of the strands is copied into RNA, ठीक है। देखो जैसा रेप्लिकेशन की प्रोसेस में हुआ था कि जो एक बार जब शुरू हो जाती है तो पूरे ऑर्गेनिज्म का डीएनए जो है वो डुप्लीकेट करके मानती है, ठीक है, आ, मतलब ऑर्गेनिज्म का जितना भी पूरा का पूरा डीएनए है पूरी लेंथ को फिर डुप्लीकेट करके मानती है वो, ठीक है। उसका जो ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन है वहां से जो उसकी रेप्लिकेशन फॉर्क है वहां से वो एक बार जो रेप्लिकेट होना स्टार्ट हुई तो फिर वो पूरा का पूरा रेप्लिकेट होती है, ठीक है, पूरा डुप्लीकेट होता है आ, जितना भी डीएनए है उस ऑर्गेनिज्म का, ठीक है। तभी तो सेल डिवीजन के अंदर फिर वो डीएनए जो है वो डुप्लीकेटेड आधा आधा फिर क्या हो जाता है, बट जाता है, राइट। तो वो प्रोसेस अलग है जहां पर एक बार डीएनए जब डुप्लीकेट होना रेप्लिकेट होना स्टार्ट कर रहा है तो फिर वो पूरा का पूरा ही रेप्लिकेट कर रहा है, है ना। फिर वो एकदम से ऐसा नहीं है कि थोड़ा सा होके इतना सा बीच में कहीं पे होके रुक जाएगा, ऐसा नहीं होगा। एक बार जहां से शुरू हो गया ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन से तो फिर पूरा हो जाएगा, ये बात तो ठीक है मैम, लेकिन transcription में ऐसा नहीं होगा। transcription की प्रोसेस में एक कुछ स्पेसिफिक पॉइंट पर, ठीक है, एक सिर्फ सेगमेंट होगा डीएनए का, only a segment of DNA. Transcription की प्रोसेस में only a segment of DNA, ठीक है, and only one of the strand is copied into RNA, ठीक है। डीएनए का एक स्ट्रैंड, पूरा का पूरा डीएनए नहीं, सिर्फ उसका एक सेगमेंट, ठीक है, सिर्फ एक सेगमेंट, एक टुकड़ा, एक हिस्सा, और उस हिस्से के भी बात अगर हम, हम करें तो उसमें डीएनए के दोनों स्ट्रैंड होंगे, तो दोनों नहीं, उनमें से भी सिर्फ एक स्ट्रैंड, उस हिस्से में से भी सिर्फ एक स्ट्रैंड जो होगा वो कन्वर्ट होगा किसमें, आरएनए में, ठीक है, वो कन्वर्ट होगा किसमें, आरएनए में। कन्वर्ट होने का मतलब क्या है, कन्वर्ट होने का मतलब है कि उसकी जो इंफॉर्मेशन है वो कॉपी कर दी जाएगी आरएनए में। इस कॉपी करने की प्रोसेस को ही हम पढ़ रहे हैं जिसे कहते हैं transcription. क्या कहते हैं, transcription. नेक्स्ट क्या पढ़ना, नेक्स्ट क्या पढ़ना, this necessitates defining the boundaries, ठीक है, this necessitate, uh, necessitates the defining the boundaries that would dem-, demarcate the region and the strand of DNA that would be transcribed. <coughs> <coughs> इस प्रोसेस से क्या होगा, अगर मैंने कोई बहुत ही, अगर मैंने कोई बहुत ही, ठीक है, लॉन्ग सा, ठीक है, कोई भी लॉन्ग चेन ऑफ मैंने डीएनए बना दिया है, ठीक है, और इस long chain, chain of DNA में, ठीक है, डबल हेलिकल पूरा मैंने बना दिया, ठीक है। अब इस लॉन्ग चेन ऑफ डीएनए में मैंने कहा कि सिर्फ इसका जो एक सेगमेंट है, सिर्फ इसका जो एक सेगमेंट है, सिर्फ इतना सेगमेंट, ठीक है, सिर्फ इतना सेगमेंट जो है ये क्या होगा, transcription करेगा, सिर्फ इतना transcription करेगा। अब इतना जो transcription करेगा उसमें से भी दोनों स्ट्रैंड तो नहीं करेंगे, हमने यही पढ़ा, एक ही स्ट्रैंड करेगा। तो मान लो मैंने यहां से निकाल लिया ये आपका ग्रीन वाला, सिर्फ एक स्ट्रैंड, ठीक है, सिर्फ ये करेगा transcription की प्रोसेस। अब ये जब transcription की प्रोसेस करेगा तो कैसे करेगा, इसका, इसका जो जेनेटिक, अ, इंफॉर्मेशन है ये कॉपी कर ली जाएगी एक आरएनए में, ठीक है, इसकी जेनेटिक इंफॉर्मेशन को कॉपी कर लिया जाएगा किसमें, इस आरएनए में। और यही प्रोसेस आपकी क्या है, <coughs> यही प्रोसेस आपकी क्या है, transcription है। ये कौन सी प्रोसेस है, transcription प्रोसेस है, राइट। कौन सी प्रोसेस है ये, transcription की प्रोसेस है। अब इस transcription की प्रोसेस में ये क्या कह रहे हैं कि भाई इससे ये समझ आया कि जब transcription की प्रोसेस अगर एक सेगमेंट में ही होने वाली है, ठीक है, ये जो रेड मैंने रीजन बताई ये क्या है, सेगमेंट, ये क्या है, सेगमेंट है ना, और उस सेगमेंट से भी हमने एक क्या निकाला, एक स्ट्रैंड, ठीक है, डीएनए का एक स्ट्रैंड, उसमें से फिर ये कहाँ चला गया, आरएनए में, उसकी इंफॉर्मेशन क्या हो गई, कॉपी। ये क्या है, डीएनए का स्ट्रैंड है ना, इंफॉर्मेशन कहाँ कॉपी हो गई, डीएनए से आरएनए में, ठीक है। अब जब ये प्रोसेस इस तरीके से चलने वाली है, मतलब आपको एक जरूरी है बाउंड्री को डिफाइन कर पाना कि सिर्फ इतने में, इतने में इस सेगमेंट में इसका एक स्ट्रैंड जाके क्या करेगा, transcription की प्रोसेस करेगा। तो भाई बाउंड्रीज तो बताना बहुत जरूरी, तो बाउंड्रीज को बताने के लिए आपको कुछ टर्म्स की जरूरत होगी, कुछ प्रोसेसेस को समझना पड़ेगा। देखो क्या क्या होगा। अब इस, इन बाउंड्रीज को बताने के लिए, <coughs> इस सेगमेंट की बाउंड्री को बताने के लिए आपको कुछ टर्म्स को समझना पड़ेगा। वो टर्म्स क्या है? A transcription unit in DNA, a transcription unit in DNA is defined primarily by the three regions in the DNA. ठीक है, ये जो पूरी की पूरी यूनिट यहाँ पर बनेगी अब इस स्ट्रैंड के अंदर, ठीक है, इस सेगमेंट के अंदर, ठीक है, ये पूरी यूनिट बनेगी एक, इसे कहोगे आप transcription यूनिट। अब ये transcription यूनिट किन चीजों से बनी है, ये transcription यूनिट किन चीजों से बनी है, यहाँ देखो इन तीन रीजन से बनी हुई है, ठीक है, इन तीन रीजन से बनी हुई है। एक रीजन होता है प्रमोटर रीजन, दूसरा होता है स्ट्रक्चरल जीन और तीसरा होता है आपका टर्मिनेटर, ठीक है। प्रमोटर उसके नाम से ही समझ आ रहा है कि जो प्रमोट करेगा कि भाई यहां से, यहां से इसका सेगमेंट लेना स्टार्ट कर दो, यहां से transcription स्टार्ट कर दो, ठीक है। स्ट्रक्चरल जीन जो है वो पूरा उस स्ट्रक्चर की उसकी पूरी प्रोसेस को करवाएगी और टर्मिनेटर जो है वो उसको क्या करेगा, प्रोसेस को रोकेगा कि भाई शुरू हो गया तो क्या रुकेगा नहीं, रुक जा, बंद भी तो करना है, शुरू हो गया तो क्या खत्म नहीं करोगे, हाँ खत्म भी तो करना है, ठीक है, खत्म भी तो करना है ना, ये देखो अब यहाँ पर ये काम किस किस का चल रहा है, प्रमोटर, ठीक है, प्रमोटर, स्ट्रक्चरल जीन और टर्मिनेटर का फंक्शन है। अब किस तरीके से ये लोग फंक्शन करेंगे ये पढ़ना बाकी है, ठीक है ना, कि प्रमोटर कैसे अपना काम करेगा, स्ट्रक्चरल जीन अपना काम कैसे करेगी और टर्मिनेटर अपना काम कैसे करेगा। तीनों को मिलके जो बना है वो क्या है, तीनों को मिलके जो बना है वो क्या है, transcription यूनिट। तीनों को मिलके जो बनी है वो क्या है, transcription यूनिट, ठीक है। अब ये तीनों काम कैसे करेंगे वो पढ़ लेते हैं। देखो, Uh, there is a convention in defining the two strands of the DNA in the structural gene of a transcription unit, ठीक है। जब भी, uh, transcription यूनिट में <coughs> जब भी transcription यूनिट में डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स को, ठीक है, डीएनए के दोनों स्ट्रैंड्स को डिफाइन करना होता है तो एक कन्वेंशन यूज किया जाता है, ठीक है। क्या कन्वेंशन यूज किया जाता है, since the two strands have opposite polarity, क्योंकि जो दो स्ट्रैंड्स होते हैं उनकी हमेशा क्या होती है, अपोजिट पोलैरिटी होती है। इसी डायग्राम को लेते हुए चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये जो दो स्ट्रैंड है, ये जो येलो वाला है इसको मैंने कह दिया, ये सेगमेंट मैं यहाँ से हटा रही हूँ, ठीक है। पोलैरिटी की हम यहाँ पर बात करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये जो येलो वाला स्ट्रैंड है आपका, इसको मैंने कह दिया it has the polarity of three dash to five dash, ठीक है। और जो ग्रीन वाला सेगमेंट है आपका, इसका मैंने कह दिया it has the polarity five dash to three dash. Opposite polarity होगी ना हमेशा, राइट। तो इसकी पोलैरिटी कितनी है भाई, three dash to five dash, इसकी हो गई five dash to three dash. कोई दिक्कत है ना। अब क्योंकि दो स्ट्रैंड्स में हमेशा अपोजिट पोलैरिटी ही होती है, ठीक है, तो यहां पर वो अपना भाव खाने वाला हीरो आ गया बीच में, DNA dependent RNA polymerase. Ma'am इसमें तो कुछ गड़बड़ है, वो तो डीएनए पॉलीमरेज था, ये तो आरएनए है, कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पर। देखो क्या गड़बड़ है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज की बात हो रही है। ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? याद करो जब वहां पर डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज की बात हुई थी तो वो इसलिए हुई थी क्योंकि वो डीएनए को तोड़ रहा था, राइट, डीएनए के दो स्ट्रैंड्स को तोड़ रहा था। अब उसे क्या करना है, अब उसको आरएनए पॉलीमर करवाना है भाई, आरएनए में पॉलीमराइजेशन करवाना है। यहां पर जो काम है वो किसका है, यहां पर जो पूरी प्रोसेस चल रही है वो किसके लिए चल रही है, आरएनए बनाने के लिए चल रही है। कि same to same genetic information वाला आरएनए बनाना है, तो एंजाइम भी कौन सा होगा, आरएनए वाला होगा। एंजाइम कौन सा होगा, आर। ये मैं क्यों बता रही हूँ, ये आपको याद रखने के लिए ट्रिक बता रही हूँ, वरना आप लोग वो वाला जो डीएनए पॉलीमरेज और आरएनए पॉलीमरेज दोनों को, दोनों को किस प्रोसेस में डालना है इसमें हो जाते हो कंफ्यूज, ठीक है। जो हमने रेप्लिकेशन पढ़ा है जहां पर आपको डीएनए को तोड़ना था, वहां आपको जरूरत थी किस चीज की, डीएनए पॉलीमरेज की। यहां पे आपको प्रोसेस जो है वो पूरी किस चीज के लिए हो रही है, किस मोटिव से चल रही है transcription प्रोसेस, कि भाई एक सेम टू सेम इंफॉर्मेशन वाला कॉपी पेस्ट करके इंफॉर्मेशन हम कौन सी बना लें, आरएनए में बना लें। तो प्रोसेस आरएनए के लिए चल रही है तो यहाँ पे आरएनए यूज होगा। इस तरीके से याद कर सकते हो, ठीक है। आप देखो अब देखो होता क्या है, प्रोसेस क्या पढ़ रहे हैं हम, क्योंकि भाई दोनों की अपोजिट पोलैरिटी है, ठीक है, ठीक है। और जो डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज है ये क्या करता है, पॉलीमराइजेशन को सिर्फ एक ही डायरेक्शन में, ये जो पॉलीमराइजेशन चलता है इसको सिर्फ एक ही डायरेक्शन में कैटलाइज करता है, मतलब ये भी भाव खाएगा, हाँ वो वाला भी भाव खा रहा था, ये भी भाव खाएगा, लेकिन दोनों का भाव खाने का तरीका सेम है यार। हाँ वो भी यही कह रहा था कि मैं पॉलीमराइजेशन जो करूंगा वो five dash to three dash करूंगा, ये भी यही कह रहा है कि मैं जो कैटालिसिस करूंगा five dash to three dash करूंगा। हाँ मतलब ये दोनों जो है वो बिल्कुल एक दूसरे से मिलजुल के आए हैं कि हमें तो क्या करना है, एक ही तरीके से भाव खाना है, ठीक है। वो भी उतना ही मांग रहा है, ये भी उतना ही मांग रहा है। चलो देखते हैं, अपन को तो माननी पड़ेगी बात, क्योंकि अपन को तो प्रोसेस करवानी है, अपने पास ऑप्शन नहीं है, अपन तो मान लेंगे, ठीक है भाई ले लो जितना लेना है, फिल्म तो हिट होनी चाहिए। अब क्या होगा, the strand that has the polarity three dash to five dash act as a template and is also referred to as template strand. अरे टेम्पलेट स्ट्रैंड तो यार पहले सुना हुआ लग रहा है, सुना हुआ लग रहा है ना, रेप्लिकेशन में भी पढ़ा है ना टेम्पलेट स्ट्रैंड, राइट, जिससे डॉटर स्ट्रैंड्स बनी थी, नई स्ट्रैंड्स बनी थी, राइट। टेम्पलेट तो वहां भी सुना था, पेरेंटल वाले को टेम्पलेट बोला था। अब यहाँ पर किसको टेम्पलेट मानना है ये इस पूरी, इस पूरी प्रोसेस में बहुत अच्छे से छुपा हुआ है, इसको अच्छे से डिकोड कर लो यहीं पे कि टेम्पलेट कौन सा बनेगा। आप रैंडमली उठा के नहीं बोल सकते कि ये वाला टेम्पलेट है, दो स्ट्रैंड में से एक चाहिए ना, एक की इंफॉर्मेशन कॉपी होगी ना, ये लो ये वाले की कर दो, रैंडमली पिक करके नहीं बोल सकते। उसका एक रूल बन गया अपने आप। क्यों? क्योंकि ये हीरो जो था भाई, इसने भाव खाया, इसने बोला कि मैं सिर्फ five dash to three dash वाले को ही कैटलाइज करूंगा, इसी डायरेक्शन में करूंगा, दूसरे में नहीं। अब अगर ये five dash to three dash को ही कैटलाइज करेगा तो जो दूसरा बच्चा, ठीक है, the strand that has the polarity three dash to five dash, वो टेम्पलेट की तरह एक्ट करेगा, वो टेम्पलेट की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। ये three dash to five dash वाला मतलब ये येलो वाला, मैम अपन ने तो ग्रीन वाले को ले लिया था, अपन इसकी पोलैरिटी चेंज कर देते हैं, अपन इसकी पोलैरिटी चेंज कर देते हैं, ठीक है, अपन इसकी पोलैरिटी चेंज कर देते हैं या फिर अपन इसको येलो बना लेते हैं, तो अपना डायग्राम जो है ना बिल्कुल मैच करेगा अपनी थ्योरी के साथ, ठीक है। इसको येलो बना लेते हैं, अब लिख देते हैं इनकी पोलैरिटी, ठीक है। Three dash to five dash जो है वो टेम्पलेट की तरह वर्क करेगा और वो ही बनाएगा, फिर इंफॉर्मेशन को कॉपी करवाएगा किसमें, आरएनए में, ठीक है। जो ग्रीन वाला है वो हो गया कौन सी पोलैरिटी का आपका, ग्रीन वाला जो था वो हो गया आपका कौन सी पोलैरिटी का, अपोजिट पोलैरिटी का, ठीक है, five dash to three dash polarity, ठीक, यहां तक क्लियर। अब देखो हुआ क्या था, एक बार फिर से इस पैराग्राफ को डिकोड कर रही हूं, इसके अंदर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। क्या कह रहा है ये, क्योंकि दो स्ट्रैंड्स की हमेशा अपोजिट पोलैरिटी होती है, डीएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज जो है वो कह रहा है कि मैं सिर्फ five dash to three dash वाले को, ठीक है, मैं किस डायरेक्शन में करूंगा, ठीक है, वो क्या कह रहा है कि मैं जो कैटालिसिस करूंगा, मैं पॉलीमराइजेशन किस डायरेक्शन में करूंगा, मैं five dash to three dash करूंगा। अब उसको अगर five dash to three dash करना है, ये इसकी आरएनए की क्या होगी पोलैरिटी, Five dash to three dash. अब अगर उसको five dash to three dash में काम करना है तो उसका टेम्पलेट जो होगा वो अपोजिट वाला होगा ना, तो टेम्पलेट कौन सा बनेगा, थ्री डैश टू फाइव डैश वाला बनेगा, राइट। तो यहाँ पर three dash to five dash वाला जो आपका एंड है, डीएनए का स्ट्रैंड है, वो एक्ट करेगा एज एन टेम्पलेट, ठीक है, एज अ टेम्पलेट, और कहलाएगा टेम्पलेट स्ट्रैंड। कोई दिक्कत नहीं। जो दूसरा वाला बचा मैम उसका बताओ, ये तो कहला गया, इसको तो रोक ही नहीं सकते आप क्योंकि इसने भाव खा लिया, इसको तो अपन कुछ कह नहीं सकते। दूसरे का क्या करेंगे, दूसरे का क्या करेंगे, the other strand which has the polarity five dash to three dash, ये वाला, ये वाला five dash to three dash वाला, इसका क्या करेंगे हम, जिसमें सेम सीक्वेंस है जैसा कि आरएनए में होने वाला है, है ना, जिसमें सेम सीक्वेंस है जैसा कि आरएनए में होने वाला है, बस यहाँ पर क्या होगा थाइमिन, वहां पे क्या होगा यूरेसिल। मैम कुछ समझ नहीं आ रहा, कुछ समझ नहीं आ रहा, मैं बना के बताऊं, बना के बताऊं, रुक जाओ एक बार रीड कर लेते हैं फिर बनाते हैं, ठीक है। जो दूसरा स्ट्रैंड है जिसकी पोलैरिटी है five dash to three dash, ठीक है, and the sequence same as RNA except thymine at the place of uracil is displaced during the transcription. Strangely this strand which doesn't code for anything is referred to as coding strand, ठीक है। अब इस लाइन का मतलब आपको बहुत अच्छे से समझ आने वाला है क्योंकि मैं बना के बता रही हूँ। देखो देखो जरा क्या कलर लिया हमने, वही कलर उठाते हैं वापस, ठीक है, जो हमने कलर लिया ना वही उठाते हैं। मान लो ये आ गया आपका, ये आ गया आपका five dash to three dash polarity वाला, यहां से ये डीएनए को मैं इतना उड़ा दूं, ठीक है, ये बात इसकी बहुत बुरी लगती है मुझे, थोड़ा सा उड़ाने जाओ पूरा उड़ जाता है, ये कोई तरीका हुआ, ठीक है। देखो बनाते हैं, ठीक है, बनाना शुरू करते हैं। ये हो गया आपका एक, ये हो गया आपका दूसरा स्ट्रैंड, और ये हो गया आरएनए, राइट, यही कलर्स यूज किए हैं हमने। अब इसके अंदर ना हम बेस पेयर्स मेंशन कर देते हैं, ठीक है, बेस पेयर्स मेंशन कर देती हूं मैं, उसी से सारी क्लियरिटी आपको आने वाली है, ठीक है। बेस पेयर्स देखो वन टू थ्री फोर फाइव बराबर है ना भाई, हाँ बराबर है। नेक्स्ट देखो इसमें भी ले लो five, one two three four five, ठीक है, इसमें भी बराबर है, बराबर है। देखो पोलैरिटी मेंशन कर दूं मैं, ये डीएनए के स्ट्रैंड है, ठीक है, ये डीएनए के स्ट्रैंड्स हैं, और ये कौन सा है, ये है आरएनए, ठीक है। पोलैरिटी कितनी है, यहां पर ग्रीन वाले की पोलैरिटी कितनी थी, डीएनए का एक स्ट्रैंड कितनी पोलैरिटी का था, फाइव डैश टू थ्री डैश, इसकी पोलैरिटी कितनी थी, थ्री डैश टू फाइव डैश, इसकी पोलैरिटी कितनी थी, ये थ्री लग रहा है क्या आपको, है अंधे हो क्या, देखो ध्यान से, देखो ध्यान से, फाइव लग रहा है। अब देखो आरएनए की पोलैरिटी कितनी, फाइव डैश टू थ्री डैश, ठीक, कोई दिक्कत नहीं मैम। अब क्या लिखना बाकी रह गया, यहाँ लिखना बाकी रह गया आपका बेस पेयर्स, ठीक है। बेस पेयर्स मैं रैंडमली लिख देती हूँ, ए जी टी सी ए, ठीक है। अब अगर आर एन डीएनए के एक स्ट्रैंड में अगर ये बेस पेयर्स थे तो दूसरे में क्या हो जाएंगे भाई, जल्दी बताओ जल्दी बताओ, thymine, cytosine, adenine, guanine, thymine, ये हो जाएंगे। ये इसका दूसरा कॉम्प्लीमेंट्री दूसरा वाला स्ट्रैंड। अब अगर सेम टू सेम मैं बनाऊं किसका, <coughs> आरएनए का, ठीक है, <coughs> आरएनए जो कि टेम्पलेट स्ट्रैंड कौन है उसका, ये येलो वाला, ये देखो ये था ना इसका टेम्पलेट स्ट्रैंड, लिख दूं मैं यहाँ पे, लिख दूं मैं यहाँ पे ये भी, ये इसका क्या है, टेम्पलेट स्ट्रैंड है, है ना, ये वाला, ये इसका टेम्पलेट स्ट्रैंड है, ठीक है। अब ये जो आरएनए बन रहा है इसके अंदर क्या क्या होगा, <coughs> इस टेम्पलेट के अकॉर्डिंग होगा, थाइमिन की जगह क्या होगा, यूरेसिल, साइटोसिन की जगह क्या होगा, ग्वानिन, एडेनिन की जगह क्या होगा, एडेनिन की जगह क्या होगा, फिर से यूरेसिल। <coughs> अच्छा थाइमिन की जगह तो यहाँ एडेनिन आएगा, ये क्या कर दिया मैंने, तभी मैं सोचूं ये रिपीट कैसे हो गया। थाइमिन की जगह तो यहाँ एडेनिन आएगा, ठीक है। अब ग्वानिन की जगह क्या आएगा, साइटोसिन, थाइमिन की जगह क्या आएगा, एडेनिन, ठीक है। अब ये बताओ मुझे, अब ये बताओ मुझे कि इसके अंदर जो बेस पेयर्स थे और जो आरएनए बना उसके अंदर जो बेस पेयर्स हैं, दोनों में क्या डिफरेंस है? दोनों में एक ही डिफरेंस है मैम, दोनों में एक ही डिफरेंस है। यहाँ पर ये थाइमिन और यहाँ पर इसकी जगह आ गया यूरेसिल, बाकी सेम AGTCA और AGUCA। थाइमिन की जगह सिर्फ यूरेसिल आ गया, बाकी पूरा का पूरा इसके जैसा, बाकी पूरा का पूरा इसके जैसा। हालांकि ये अपने किसी काम का नहीं है, ये वाला स्ट्रैंड अपने किसी काम का नहीं है, अपने लिए तो टेम्पलेट है कौन सा, ये वाला, और इससे ही बन रहा है कौन सा, इसकी इंफॉर्मेशन को कॉपी करके बन रहा है कौन सा आपका आरएनए वाला। तो मैम ये तो अपने लिए किसी काम का ही नहीं है, राइट, बिल्कुल राइट भाई, एब्सोल्युटली राइट, नहीं है किसी काम का, नहीं है किसी काम का। लेकिन उसके बाद भी, किसी काम का ना होने के बाद भी इसी को बोलते हैं क्या, कोडिंग, इसी को बोलते हैं क्या, कोडिंग स्ट्रैंड। किसी काम का ना होने के बाद भी, ना किसी चीज के लिए कोड कर रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, उसके बाद भी इसको ही कोडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं, इसी को बोलते हैं, इसी को बोलते हैं कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है। कुछ नहीं कर रहा ना, कोई कोडिंग नहीं कर रहा, किसी काम का नहीं है, उसके बाद भी इसको बोलते हैं भाई कोडिंग स्ट्रैंड। क्या कर लोगे, बोलेंगे वो तो। अब देखो यहां पर इस स्टेटमेंट को फिर से रीड कर रही हूं, जो आपने यहां पर इसमें देखा ना, वही मैं फिर से रीड करके बता रही हूं। क्या हुआ था, जो दूसरा स्ट्रैंड है, ठीक है, कौन सा दूसरा मैम, ये वाला फाइव डैश टू थ्री डैश वाला, ठीक है। ये जो दूसरा स्ट्रैंड है जिसकी polarity five dash to three dash है, ठीक है, जिसके अंदर सेम सीक्वेंस है जैसा कि आरएनए में है। तो देखो सेम है ना, देखो सेम है, इसके अंदर सेम सीक्वेंस है जैसा कि आरएनए में है, इसका सीक्वेंस और इसका सीक्वेंस सेम, लेकिन डिफरेंस क्या, except thymine at the place of uracil. Uracil की जगह पे क्या है, थाइमीन है, बस बाकी सेम। तो is displaced during transcription, strangely this strand which doesn't code for anything is called as coding strand. क्या कर सकते हैं, कहते हैं भाई तो कहना पड़ेगा, कहते हैं तो कहना पड़ेगा। जो किसी चीज के लिए कोड नहीं कर रहा वही कहला रहा है कोडिंग स्ट्रैंड, और ये कहला रहा है आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड। ये क्या कहला रहा है आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड, और ये क्या कहला रहा है आपका, ये तो है ही मैम आरएनए, इसको तो कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है, इसमें दो स्ट्रैंड थोड़ी है जो दो अलग नाम देना पड़े, ये तो एक ही है। तो ये हो गया आरएनए, ये हो गया क्या आरएनए। बताओ बताओ यहां तक क्लियर, ये तीनों स्टेटमेंट क्लियर, ये तीनों स्टेटमेंट क्लियर। आगे बढ़े, आगे बढ़े। अब तो भाई डायग्राम आ गया तो ये तो पूरा मुझे हटाना पड़ेगा। यहां तक अगर आपका क्लियर है तो मैं पूरा क्लियर कर दूं इसको। चलो आगे देखो, all the reference point while defining a transcription unit. अच्छा, हम तो transcription यूनिट पढ़ रहे थे, हमने तो देखा किसके बारे में मैम, प्रमोटर, स्ट्रक्चरल जीन और टर्मिनेटर के बारे में देखना था। चलो देखते हैं भाई, देखते हैं देखते हैं, इस डायग्राम में सब कुछ दिख जाएगा। <coughs> All the reference point while defining a transcription unit, ठीक है, एक transcription यूनिट को डिफाइन करते वक्त जितने भी रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं वो बनते हैं किससे, कोडिंग स्ट्रैंड के बेसिस पर, ठीक है। जितने भी रेफरेंस पॉइंट आप बनाते हो transcription यूनिट के अंदर, ठीक है, वो सारे के सारे किसके बेसिस पर बनते हैं, कोडिंग स्ट्रैंड के बेसिस पर, <coughs> ठीक है। <clears throat> अब कोडिंग स्ट्रैंड के बेसिस पर अगर बनेंगे सारे जितने भी स्ट्रैंड्स के आ, आ, <coughs> पॉइंट्स हम बता रहे हैं, अगर वो कोडिंग स्ट्रैंड के बेसिस पर बनेंगे तो आप इस बात से कंफ्यूज मत हो जाना कि वही कोड कर रहा है। हमेशा याद रखना कि कोडिंग स्ट्रैंड को उसका नाम बिना मतलब के मिला हुआ है, वो कोई कोड नहीं करता, उसका कोई आ, कहीं से भी वो कोई भी कोडिंग किसी भी तरह की नहीं कर रहा है, सिर्फ उसका नाम है कोडिंग स्ट्रैंड, ठीक है, सिर्फ उसका नाम है कोडिंग स्ट्रैंड। अब ये क्या करेगा भाई, जितने भी रेफरेंस पॉइंट आप निकालोगे ना सब कोडिंग स्ट्रैंड के बेसिस पे निकालोगे। अब इस बात को समझाने के लिए आपको एक सीक्वेंस यहाँ पे दिया गया है कि फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल <coughs> यहाँ पर, ठीक है, ये फाइव डैश यहाँ है, ठीक है, ये five dash to three dash है, ये five dash to three dash है, वो फाइव डैश वहां चला गया है, ठीक है, उसको उठा लाओ इधर, उसको उठा के मैं गायब कर देती हूँ, ठीक है, ये हो गया गायब। ठीक, ये लो, अब देखो, अब देखो पढ़ते हैं। आपको इस बात को यहाँ पर इस एग्जाम्पल से बता रहे हैं कि कैसे आपको हमेशा कोडिंग स्ट्रैंड के ऊपर ध्यान देना है। देखो ये three dash to five dash वाला आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड है और ये five dash to three dash वाला कोडिंग स्ट्रैंड है, है ना। कोडिंग वाला तो कुछ करेगा नहीं, पर ध्यान आपको उसी पे देना है। कैसे देना है? Can you now write the sequence of RNA transcribed from the above DNA. क्या इस डीएनए के स्ट्रैंड से जो आरएनए बना होगा आप उसका कोड लिख सकते हो? बिल्कुल, मैं तो लिख सकती हूँ, मैं तो लिख सकती हूँ। लिख के बताऊं? बताओ, मैं तो लिख सकती हूँ, लिख के बताऊं? पता है मैं कैसे लिखूंगी? मैं क्या करूंगी, मैं पूरा का पूरा इसको कॉपी, कॉपी मारूंगी। ये जो कोडिंग स्ट्रैंड है ना, मैं पूरा का पूरा इसको कॉपी मारूंगी। बताऊं कैसे लिखेंगे? बताऊं कैसे लिखूंगी मैं? मैं लिखूंगी कुछ ऐसे, मैं लिखूंगी कुछ ऐसे। देखो मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे सिर्फ टी की जगह पर यू लगाना है, बाकी सब पूरा काम मेरा बन गया। कैसे बना? इस कोडिंग स्ट्रैंड की वजह से बना। ये जो कुछ नहीं करता ना, जो किसी चीज के लिए कोड नहीं करता, बस इसकी वजह से मेरा काम बन गया। मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे बस हर जगह इस टी की जगह यू लगाना है, बाकी मेरा काम बन गया। ठीक है, क्यों? क्योंकि आरएनए जो है वो एडेनिन की जगह पर क्या लेके आएगा? यूरेसिल लेके आएगा, थाइमिन नहीं लाएगा। तो इसलिए बस मुझे हर जगह क्या करना है, टी की जगह यू लिख देना है, बाकी मैं सेम, बाकी मैं सेम ए सी जी, टी की जगह यू, फिर से ए सी जी, टी की जगह यू, फिर से ए सी जी और टी की जगह पर यू, फिर से ए सी जी, टी की जगह यू और फिर से ए सी जी। बस बन गया, बन गया आरएनए का कोड। अब ये कैसे हुआ, अब ये कैसे हुआ, ये समझो कि जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है इसी को, ये जो टेम्पलेट स्ट्रैंड है इसी को, इसी को देखकर तो आरएनए अपने अंदर कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयर को बना रहा है ना, इंफॉर्मेशन को कॉपी कर रहा है ना। अब आरएनए जब अपने अंदर इस टेम्पलेट से बनाएगा तो जैसा आरएनए में था वैसा ही तो उस वाले दूसरे वाले कोडिंग स्ट्रैंड में आएगा। अभी तो देखा था, अभी देखा था ना यहाँ पर, अरे यार ये पूरा चला जाएगा, पूरा नहीं कर रही मैं। अभी जो मैंने बना के दिखाया था यहाँ पर आपको, ठीक है, यहाँ पर जो मैंने आपको भी बना के दिखाया था भाई कि जो आपका कोडिंग स्ट्रैंड है वो बिल्कुल सेम टू सेम होता है आरएनए में, बस क्या होता है थाइमिन की जगह पे यूरेसिल होता है। अभी पढ़ा था ये फैक्ट आपने, ये लिखा भी था यहाँ पे थ्योरी में, देखो यहाँ लिखा था कि except thymine, thymine at the place of uracil, बाकी पूरा वो सेम होता है कोडिंग स्ट्रैंड और आरएनए का कोड। ठीक है, तो बस मैंने वही किया, मैंने कोडिंग स्ट्रैंड का जो कोड है वो आरएनए के कोड से बिल्कुल मैच कर जाएगा, बस थाइमिन की जगह मुझे क्या लगाना था हर जगह, थाइमिन की जगह मुझे क्या लगाना था हर जगह, यूरेसिल, बस मैंने लगा दिया। ठीक है, बस मैंने लगा दिया हर जगह थाइमिन की जगह यूरेसिल। ये देखो, ये एक यूरेसिल, ये दूसरा थाइमिन की जगह, ये थाइमिन की जगह यूरेसिल, थाइमिन को यूरेसिल से रिप्लेस, ये रिप्लेस, ये रिप्लेस, बाकी पूरा का पूरा सेम बन गया आरएनए का कोड। <coughs> कोई भी रैंडम कोड अगर मैं बना के बताऊं तो क्या आप नहीं बना पाओगे? बताओ, कोई भी रैंडम कोड अगर आपको कोई दे दे तो क्या नहीं बना पाओगे? बना सकते हैं, ऐसे ही बनेगा। जो कोडिंग स्ट्रैंड है उसको कॉपी पेस्ट कर दो, बस थाइमिन की जगह यूरेसिल लगा दो, बन जाएगा। ठीक है, आप देखो ये डायग्राम क्या बताना चाह रहा है, आप देखो ये डायग्राम क्या बताना चाह रहा है, ये बताना चाह रहा है आपको schematic structure of a transcription unit. एक ट्रांसक्रिप्शनल यूनिट के अंदर क्या-क्या होता है उसका पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें होता है, जिसमें होता है, ठीक है, जिसमें होता है पता नहीं क्या, कहाँ गया, ये रहा, जिसमें होता है भाई सबसे पहले प्रमोटर, सबसे पहले प्रमोटर जो कि कहलाता है transcription स्टार्ट साइट। ठीक है, यहां से <coughs> यहां से transcription की प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होती है। ठीक है, किससे होती है? प्रमोटर से होती है। यहां से transcription की प्रोसेस हमेशा स्टार्ट होती है। इसके बाद होती है क्या? Structural gene. स्ट्रक्चरल जीन का मतलब ये पूरे के पूरे दोनों स्ट्रैंड, ये दोनों के दोनों स्ट्रैंड। ठीक है, अब ये स्ट्रक्चरल जीन का मतलब क्या, जिसमें ये दोनों के दोनों स्ट्रैंड हैं जो काम कर रहे हैं, जिनसे प्रोसेस चल रही है, उनमें से एक है आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड, दूसरा है कोडिंग स्ट्रैंड। कोई दिक्कत नहीं है ना। तो प्रमोटर वाला का काम क्या है, जो transcription को जहां से स्टार्ट हो रहा है, जो उसकी स्टार्ट साइट है। स्ट्रक्चरल जीन जिसमें पूरा का पूरा काम चलेगा, जो पूरी प्रोसेस करेगा, ठीक है। और टर्मिनेटर जहां से प्रोसेस को क्या करेगा, रोका जाएगा कि बस भाई भाई रुक जा, बस भाई बस कर, ठीक है, रुक जा भाई, ठीक है। तो वो वाली का है आपकी कहानी, टर्मिनेटर की कहानी है, ठीक है, इतनी बात ठीक है। अब आपको ये बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। कभी भी आप क्या करोगे, ऐसे लाइन बनाओगे, एक और लाइन बनाओगे, ठीक है, बोल दोगे ये है भाई हमारा प्रमोटर, ये है हमारा टर्मिनेटर, और ये बीच की हो गई हमारी क्या, बीच की हो गई क्या, ये हमारी प्रमोटर, ये हो गई टर्मिनेटर, ये हो गई स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है। इसमें से ये हो गया हमारा टेम्पलेट स्ट्रैंड स्ट्रक्चरल जीन में, और ये हो गया हमारा कोडिंग स्ट्रैंड, है ना। बना दोगे डायग्राम बहुत आसानी से। दिक्कत कहाँ आएगी, दिक्कत कहाँ आएगी मैम? दिक्कत तब आएगी जब कोई हमसे बोले कि ये जो आपने कोडिंग स्ट्रैंड बनाया है, टेम्पलेट स्ट्रैंड बनाया है, इसमें पोलैरिटी तो लिखो, इसमें पोलैरिटी तो लिखो, किस पोलैरिटी का है, तो फिर याद करना पड़ेगा। भाव खाने वाला कौन था, भाव खाने वाला हीरो किधर से किधर जा रहा था, five dash to three dash जा रहा था, five dash to three dash जा रहा था, तो मतलब उसके लिए टेम्पलेट कौन बनेगा, three dash to five dash बनेगा। बस हो गई बात खत्म, बस हो गई बात खत्म। अगर उसके लिए template three dash to five dash बनेगा तो ये टेम्पलेट स्ट्रैंड पे लगा दिया मैंने three dash to five dash, और अपोजिट वाले पे मैंने लगा दिया five dash to three dash, बस हो गई बात खत्म। मैच कर लो, मैच कर लो, टेम्पलेट वाला बनेगा क्या आपका three dash to five dash, coding हो जाएगा फाइव टू थ्री, बात खत्म, बात खत्म। अब बताओ इस डायग्राम को बनाने में कभी दिक्कत आएगी, कभी दिक्कत आएगी? ये पूरा का पूरा डायग्राम क्या रिप्रेजेंट करता है, transcription यूनिट को रिप्रेजेंट करता है। ये पूरा का पूरा डायग्राम क्या रिप्रेजेंट करता है, transcription यूनिट को रिप्रेजेंट करता है। कोई दिक्कत? चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब क्या बचा इस कहानी के अंदर, अब क्या बचा इस कहानी के अंदर? मैम पहले ही तो पूरा बता देती हूँ एक डायग्राम से, आप थ्योरी के लिए बचता ही नहीं है कुछ। The promoter and terminator flank the structural gene in a transcription unit. Promoter और टर्मिनेटर के होने की वजह से ही पता चलता है कि बीच का जो है वो स्ट्रक्चरल है, ठीक है ना, ये मतलब था इस बात का। तो the promoter is said to be located towards five dash to three dash, है ना, वो टेम्पलेट स्ट्रैंड। प्रमोटर जो होगा वो कहाँ होगा भाई आपका फाइव डैश एंड अपस्ट्रीम पे, ठीक है, स्ट्रक्चरल जीन के। The reference is made with respect to the polarity of coding strand, ठीक है, रेफरेंस किसका लिया जाएगा, कोडिंग स्ट्रैंड की, स्ट्रैंड की पोलैरिटी से लिया जाएगा। अभी आपको मैंने बताया ही था कि सारे रेफरेंस किससे लोगे, कोडिंग से लोगे, जो कोई काम नहीं कर रहा सारे रेफरेंस उसी से लोगे, ठीक है। It is a DNA sequence that provides binding site, ठीक है, ये पूरा का पूरा जो आप बता रहे हो स्ट्रक्चरल जीन का पूरा transcription यूनिट का स्ट्रक्चर, ये वो डीएनए का वो साइट है, ठीक है, डीएनए का वो, आ, पोर्शन है, सीक्वेंस है जो कि क्या करता है, बाइंडिंग साइट प्रोवाइड कर रहा है कि आरएनए पॉलीमरेज आ जाओ, यहाँ पे चिपक जाओ और कर लो आरएनए का पॉलीमराइजेशन, है ना, ये कर रहा है यहाँ पे प्रोसेस को। And it is the presence of promoter, ये प्रमोटर ही है जिसकी वजह से transcription यूनिट जो है <coughs> इसको आप डिफाइन कर पा रहे हो, ठीक है, प्रमोटर और इन सब के होने की वजह से ही कि भाई टेम्पलेट कौन सा और कोडिंग कौन सा, ठीक है। By switching its position with terminator, अगर इसकी पोजीशन टर्मिनेटर के साथ स्विच कर दोगे तो जो पोलैरिटी है वो भी चेंज हो जाएगी और जो टेम्पलेट और कोडिंग आप डिफाइन कर रहे हो वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। अगर प्रमोटर की और टर्मिनेटर की पोजीशन को आपने स्विच मार दिया, ठीक है, तो दोनों चेंज हो जाएँगे। The definition of coding and template, uh, template strands would be reverse, ठीक है, तो वो दोनों की क्या हो जाएगी फिर रिवर्स होगी, क्योंकि पोलैरिटी रिवर्स हो जाएगी ना। पोलैरिटी हमें बस याद रखनी है, जो भाव खाने वाला हमारा हीरो है वो five dash to three dash है, रेप्लिकेशन में भी transcription में भी। अगर वो five dash to three dash आपको याद है तो उसका टेम्पलेट जो बनेगा वो उसका उल्टा बनेगा, three dash to five dash बनेगा। टेम्पलेट बन गया तो कोडिंग में फिर क्या ही दिक्कत है, कोडिंग उसका उल्टा हो जाएगा, वो फिर से five dash to three dash हो जाएगा। बात खत्म, बात खत्म, कोई दिक्कत ही नहीं। अब देखो नेक्स्ट क्या कहता है, the terminator is located towards three dash end, मतलब डाउन स्ट्रीम पे, ठीक है। देखो इस डायग्राम को देख लो एक बार, जो प्रमोटर है आपका, ठीक है, वो ये कहना चाह रहे हैं कि प्रमोटर जो है वो टेम्पलेट स्ट्रैंड, ठीक है, अपस्ट्रीम पे प्रेजेंट होता है और जो टर्मिनेटर है वो डाउनस्ट्रीम पे प्रेजेंट होता है, बस ये कह रहे हैं और कुछ नहीं कह रहे हैं, ठीक है। प्रमोटर अपस्ट्रीम पे और, अ, टर्मिनेटर कहाँ होगा, वो डाउनस्ट्रीम पे थ्री डैश एंड पे प्रेजेंट होगा of the coding strand and it usually defines the end of the process of transcription. यहाँ से transcription की प्रोसेस जो है वो एंड होती है, ठीक है, टर्मिनेट करता है ये, उसके नाम से ही समझ आ रहा है। प्रमोट करना मतलब किसी चीज को बढ़ाना, शुरू करना, बढ़ावा देना, टर्मिनेट करना मतलब किसी चीज को रोकना, खत्म करना, ठीक है। तो there are additional regulatory sequences.
कई सारे एडिशनल रेगुलेटरी सीक्वेंसेस भी होते हैं इसमें that may be present further upstream और downstream to the promoter. Some of the properties of these sequences shall be <coughs> while dealing with regulation of gene expression, ठीक है। इन दोनों स्टेटमेंट का मतलब बता रही हूँ, ध्यान से सुनना। <coughs> सॉरी थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहा है। <coughs> इन दोनों स्टेटमेंट का मतलब देखो, इससे क्या होता है, काफी सारे एडिशनल रेगुलेटरी सीक्वेंसेस होते हैं जो कि इन अपस्ट्रीम और डाउनस्ट्रीम के बीच में प्रेजेंटेड होते हैं, जो कि इन सारी चीजों को रेगुलेट कर रहे हैं, जो इन प्रोसेस को, पूरी इस प्रोसेस को रेगुलेट कर रहे हैं। सिर्फ इतना सिंपल सिंपल मैकेनिज्म तो कभी भी बायोलॉजिकल हो नहीं सकता ना। कोई भी बायोलॉजिकल प्रोसेस है तो उसमें काफी सारी चीजों की इन्वॉल्वमेंट होती है, काफी कॉम्प्लेक्स वो प्रोसेस चलती है, राइट। तो बहुत सारे सीक्वेंसेस, रेगुलेटरी सीक्वेंसेस ऐसे हैं जो इन सब में इन्वॉल्व हैं और इनके बारे में आपको पढ़ाया जाएगा कब, जब आप जीन एक्सप्रेशन का पढ़ोगे, ठीक है। जब आप नेक्स्ट आपका एक टॉपिक आएगा रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन, उसके अंदर आप, आप इन चीजों को पढ़ोगे, ठीक है, रेगुलेशन ऑफ जीन एक्सप्रेशन के अंदर। अभी हम पढ़ रहे हैं क्या कि transcription यूनिट और transcription की प्रोसेस के बारे में कंप्लीट इंट्रोडक्शन हमें क्या-क्या लेना है हम वो ले रहे हैं, ठीक है। फिर उसकी जो प्रोसेस में, इस transcription के प्रोसेस में भी जो स्टेजेस होंगी ना, हमने अभी सिर्फ क्या बोल के छोड़ दिया कि प्रमोटर है, टर्मिनेटर है, स्ट्रक्चरल जीन है। अब वो स्ट्रक्चरल जीन ने कैसे कॉपी किया वो प्रोसेस हमने नहीं समझाई, उसमें कौन-कौन सी स्टेजेस आई वो प्रोसेस हमने नहीं समझाई, वो मैंने आपको बता दिया है कि वो हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, कैसे वो इनिशिएट करेगा, कैसे वो इलोंगेट करेगा, टर्मिनेट करेगा, सब कुछ, ठीक है। अब देखो transcription unit and the gene, transcription unit और जीन के बारे में आपको थोड़ा सा जानना है बस इस लेक्चर में, ठीक है। एक जीन का मतलब होता है, एक जीन का मतलब होता है, a gene is defined as the functional unit of inheritance, ठीक है। जीन आप सबको पता है, इससे पहले अगर आपने जो चैप्टर पढ़ा है प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस, उसके अंदर मेंडेलियन फैक्टर्स में इनको पहले फैक्टर्स कहा जाता था, है ना, इन्हें क्या कहा जाता था पहले, फैक्टर्स कहा जाता था, फिर क्या कहने लगे भाई, जीन कहने लगे, ठीक है। तो जीन है क्या, ठीक है, क्या है ये, they are the functional unit of inheritance के फंक्शनली इनहेरिट जो चीजें होती हैं, कैरेक्टर जो होते हैं, वो इन्हीं के थ्रू इनहेरिट होते हैं, है ना। तो they are the functional unit of inheritance. और अगर हम बात करें, दो there is no ambiguity that the genes are located on the DNA, ऐसा uh, <coughs> ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि जीन जो है भाई वो डीएनए के ऊपर किस तरीके से लोकेटेड होते हैं, ये चीज थोड़ा सा आ, आ, जितना जितना पोर्शन में आपको बताया जाएगा, ठीक है, जितने जितने पोर्शन में जहां पर इसकी नीड होगी उस चीज को आपने पढ़ा हुआ है, ठीक है। आपने जीन क्रोमोसोम के ऊपर, डीएनए के ऊपर किस तरीके से लोकेटेड होते हैं, क्रोमोसोम वाला आपने तो लोकेशन पढ़ा है, किस टॉपिक के अंदर पढ़ा है, लिंकेज के अंदर पढ़ा है, राइट। लिंकेज एंड रिकॉम्बिनेशन में आपने पढ़ा है कि क्रोमोसोम के ऊपर भाई ये लोकेटेड है जीन, ये लोकेटेड है, ये लिंक्ड है, है ना, tightly linked and loosely linked genes, ठीक है, ये सब आपने पढ़ा है। अब आपको यहाँ पर बताया जा रहा है क्या कि जीन्स जो है भाई वो डीएनए पे लोकेटेड होती है, And it is difficult to literally define a gene in terms of DNA sequence. किसी जीन को जो डीएनए का सीक्वेंस होता है, उसके बेस पेयर्स का जो सीक्वेंस होता है, न्यूक्लियोटाइड का जो सीक्वेंस होता है, उनके टर्म्स में बता पाना तो पॉसिबल नहीं है, ठीक है। The DNA sequence for coding tRNA और rRNA molecule also define a gene, ठीक है। जो ट्रांसफर आरएनए, ठीक है, और आरआरएनए, राइबोसोमल आरएनए, इन आरएनए मॉलिक्यूल्स में जो सीक्वेंस कोडिंग होती है डीएनए की, ठीक है, ये भी जीन को डिफाइन करते हैं, क्योंकि बेस पेयर्स और पूरा कॉम्प्लीमेंटारिटी तो उसके अंदर भी है, तो ये भी जीन को डिफाइन करते हैं। जबकि, uh, however by defining a cistron as a segment of DNA coding for a polypeptide, ठीक है, अलग-अलग टर्म्स आएँगे, घबराना नहीं है, वन बाय वन पढ़ रहे हैं, ठीक है, अलग-अलग टर्म्स आएँगे, थोड़े से नए लगेंगे कि ये सब क्या है, पर पढ़ लोगे उसके बाद नहीं लगेगा, एक बार पढ़ लोगे उसके बाद नहीं लगेगा। देखो क्या है, सबसे पहले बात हो रही है किस चीज की, सिस्ट्रॉन की, ठीक है, सबसे पहले बात हो रही है किस चीज की, सिस्ट्रॉन की। और देखो टर्म्स में सबसे पहले बता दूँ कौन कौन से, सिस्ट्रॉन, मोनोसिस्ट्रॉनिक एंड पॉलीसिस्ट्रॉनिक, ठीक है, सिस्ट्रॉन, मोनोसिस्ट्रॉनिक एंड पॉलीसिस्ट्रॉनिक। क्या कह रहे हैं ये लोग, देखो, However, by defining a cistron as a segment of DNA, segment of DNA coding for polypeptide, ठीक है, अब मैं इनके साथ साथ इनको क्या करती जा रही हूँ, सर्कल करती जा रही हूँ। सिस्ट्रॉन मतलब segment of DNA which will code for polypeptide, ठीक है, जो पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड करेगा। पॉलीपेप्टाइड क्या है बता रही हूँ, बता रही हूँ, रुक जाओ, ठीक है। The structural gene in the transcriptional unit could be said, said as monocistronic, ठीक है। अब जो मोनोसिस्ट्रॉनिक का सर्कल कर रही हूँ, ठीक है, अलग कलर से कर दूँ क्या, इसे अलग से कर देती हूँ। देखो मोनोसिस्ट्रॉनिक के बारे में बता रही हूँ, स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है, in a transcription unit, this is the monocistronic. अब नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट क्या, आ, <coughs> ठीक है, बस इतना काफी है। चलो अब देखो, अब देखो ये आपके नोट्स के पर्सपेक्टिव से मैंने किया ये सारी कलाकारी। अब इसमें मैंने किया क्या है, देखो जब आपसे पूछा जाए अगर पहला सिस्ट्रॉन, ठीक है, सिस्ट्रॉन, फिर पूछा जाए अगर आपसे मोनोसिस्ट्रॉनिक, फिर पूछा जाए अगर आपसे पॉलीसिस्ट्रॉनिक, तो कैसे बताना पड़ेगा। सिस्ट्रॉन क्या है, वो सेगमेंट ऑफ डीएनए जो कि पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड करता है, ठीक है। पॉलीपेप्टाइड क्या है, पॉलीपेप्टाइड देखो पेप्टाइड बॉन्ड प्रोटीन से रिलेटेड है, ठीक है, पॉलीपेप्टाइड वाला काम सब कुछ किससे रिलेटेड है मैम, प्रोटीन से रिलेटेड है, ठीक है।
आगे जाके ये जितना भी transcription चल रहा है, ये आरएनए में जो इन्फॉर्मेशन कॉपी करी जा रही है transcription के अंदर, ठीक है, ये जीन एक्सप्रेशन कैसे करेगी, ये क्या बनाएगी आगे जाके, प्रोटीन को बनाएगी। तो ये जो पॉलीपेप्टाइड की बात चल रही है ये प्रोटीन से रिलेटेड है। मैं सिर्फ आपको रिलेशन कनेक्ट करके बता रही हूँ, मैं आपको पूरी प्रोसेस अभी नहीं बता रही। मैंने पहले ही कहा है कि मैं वन बाय वन पढ़ाऊंगी इस चैप्टर को, है ना। अभी जो प्रोसेस है हम सिर्फ उसी को पढ़ेंगे, अगली प्रोसेस यहाँ पे बीच में नहीं लेके आएंगे, ठीक है। तो सिस्ट्रॉन के बारे में बात हो रही है भाई, वो सेगमेंट ऑफ डीएनए जो कि पॉलीपेप्टाइड के लिए कोड करेगा, ठीक है। दूसरी बात होगी क्या भाई कि स्ट्रक्चरल जीन जो होगी ना transcription यूनिट के अंदर, जो आपने अभी देखी स्ट्रक्चरल जीन देखी थी, बीचों बीच थी मैम प्रमोटर और टर्मिनेटर के, तो ये जो स्ट्रक्चरल जीन है ये होगी monocistronic in case of eukaryotes. ध्यान से समझना, ये जो स्ट्रक्चरल जीन है, ठीक है, structural gene segment of DNA लिख दूं पहले मैं यहाँ इसके बारे में, ठीक है। सिस्ट्रॉन क्या है, segment of DNA, segment of DNA, ठीक है। और मोनोसिस्ट्रॉनिक में कह रही हूं मैं आपसे कि स्ट्रक्चरल जीन, ठीक है, structural gene in eukaryotes, structural gene in eukaryotes, ठीक है। और यहां पर अगर हम बात करें सेम स्ट्रक्चरल जीन की, लेकिन किसके अंदर, लेकिन किसके अंदर, मोस्टली इन बैक्टीरिया और प्रोकैरियोट्स, ठीक है। तो बैक्टीरिया और प्रोकैरियोट्स में ये क्या हो जाएगी, पॉलीसिस्ट्रॉनिक, ठीक है। अब ये चीज कोई भी पूछे, पहला सिस्ट्रॉनिक अगर पूछे तो भाई it is the segment of DNA, ठीक है, which will code for polypeptide. और अगर कोई पूछे मोनोसिस्ट्रॉनिक तो it is the structural gene in case of eukaryotes. अगर कोई पूछे पॉलीसिस्ट्रॉनिक तो it is the structural gene in case of bacteria and prokaryotes. इससे पहले यूकैरियोट्स था, ठीक है। ये चीज क्लियर। नेक्स्ट देखो और क्या टर्म्स इसके अंदर हैं, टर्म्स थोड़े से और आएंगे अभी, ठीक है। और क्या है इसके अंदर, एक्सॉन्स एंड इंट्रॉन्स, ठीक है, एक्सॉन्स एंड इंट्रॉन्स ये क्या है देखो एक बार। In eukaryotes the monocistronic structural gene have interrupted coding sequence, ठीक है। मोनोसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन का जो कोडिंग सीक्वेंस होता है वो इंटरप्टेड होता है। अब इस इंटरप्टेड की कहानी क्या है बताती हूँ। इंटरप्टेड की कहानी ऐसी है कि भाई ये जो सीक्वेंसेस है ना, कोडिंग सीक्वेंसेस, ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं कोडिंग सीक्वेंसेस पूरे एक सीक्वेंस चाहती हूँ, मैं चाहती हूँ कि पूरी जो कोडिंग है वो पूरे एक सीक्वेंस में चले, है ना। लेकिन वो जो एक सीक्वेंस में चलने वाली मेरी चाह है वो पूरी नहीं हो पाती। क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि बीच बीच में कोई ना कोई ना आ जाता है भाई, इंटरप्ट करके चला जाता है, ठीक है। कोई ना कोई आता है बीच बीच में इंटरप्ट करके चला जाता है, ठीक है। यहाँ आया बीच में, मुझे एक सीक्वेंस में नहीं चलने दिया, इंटरप्ट कर दिया। यहाँ आया बीच में, मुझे एक सीक्वेंस में नहीं चलने दिया, इंटरप्ट कर दिया। यहाँ आ गया बीच में, यहाँ आ गया बीच में। कौन आ रहा है मैम ये, कौन आ रहा है मैम ये, कौन कर रहा है इंटरप्ट बीच बीच में, कौन कर रहा है परेशान? देखो बताती हूँ, देखो यूकैरियोट्स में जो मोनोसिस्ट्रॉनिक स्ट्रक्चरल जीन है उसका कोडिंग सीक्वेंस ऐसा ही इंटरप्टेड होता है, सीक्वेंस में नहीं हो पाता। क्यों नहीं होता मैम? क्योंकि, क्योंकि जो कोडिंग सीक्वेंसेस है ना, जो एक्सप्रेस्ड सीक्वेंसेस हैं, उनके बीच बीच में इंटरप्शन को कॉज करने वाले इंट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है, कौन है, कौन है? ये सब है इंट्रॉन्स। ये सब है क्या? इंट्रॉन्स। कौन है ये? इंट्रॉन्स, जो कि क्या करते हैं, कोडिंग सीक्वेंस को बीच बीच में जाके इंटरप्ट करते हैं, इसलिए इनको बाद में फिर काट काट के फेंक दिया जाता है, पता है। इतना काट के इंट्रॉन को फेंक दिया, इतना फेंक दिया, इतना फेंक दिया, और जो अपना मेन सीक्वेंस जो अपन चाहते थे उसको बना लिया। ऐसा किया जाता है। कहाँ किया जाता है, कौन सी प्रोसेस में किया जाता है? यही सब कुछ, यही सब कुछ आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ना है, ठीक है। यही सब कुछ आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ना है कि भाई आरएनए जब बनता है तो उसकी फाइनल प्रोसेसिंग जो होती है ना, <coughs> उसमें से इन इंट्रॉन्स को काट के फेंकना पड़ता है, तो वो कैसे होता है, ये सारी प्रोसेस आपको नेक्स्ट लेक्चर में पढ़नी है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सिर्फ इंट्रॉन बता के छोड़ दोगी क्या मैडम? ऐसे थोड़ी छोड़ दूंगी, ऐसे थोड़ी छोड़ दूंगी। ये जो ऊपर दिखाई दे रहे हैं आपको, अब जो, जो आपके काम का पार्ट है, ठीक है, द कोडिंग सीक्वेंस और the expressed sequences are defined as exons. ये हो गए आपके कौन से? एक्सॉन्स। ये कौन हो गए आपके? एक्सॉन्स। और जो बीच बीच में इंटरप्शन दे रहे हैं आके, exons are said to be those sequence that appear in mature और प्रोसेस्ड आरएनए। मतलब ये जितने भी येलो वाले, ये वाले एक्सॉन्स वो वाले सीक्वेंसेस हैं जो जब आप एक मैच्योर आरएनए को, एक प्रोसेस्ड आरएनए बनाओगे तो उसमें एक्सप्रेस होंगे। क्यों? क्योंकि भाई इन्हीं को आप लोगे ना, इंट्रॉन को तो आप काट काट के फेंक दोगे, ठीक है। तो एक्सप्रेस कौन होगा मैच्योर वाले प्रोसेस्ड वाले आरएनए में? एक्सॉन होगा, ठीक है। तो exons are the exons are the sequences which are going to be expressed in what? In the mature and, uh, processed RNA, ठीक है। तो फिर इंट्रॉन क्या है? इंट्रॉन वही है भाई जिसने आके इंटरप्शन कॉज किया। The, the exons किस, किसने इंटरप्ट किया एक्सॉन को? Interruptions is interruption is caused by introns, ठीक है भाई। इंट्रॉन्स और the intervening sequences do not appear in mature और प्रोसेस्ड आरएनए। तो कैसे करेंगे हम? करने ही नहीं देंगे, बहुत इंटरप्शन कर रहे थे, काट के फेंक देंगे अलग, दिखने ही नहीं देंगे। मैच्योर और प्रोसेस्ड आरएनए में इंट्रॉन नहीं दिखेगा, सिर्फ एक्सॉन दिखेगा, ठीक है ना। क्यों, क्यों नहीं दिखेगा? क्योंकि इनको क्या कर देते हैं भाई, काट कूट के फेंक देते हैं मैडम, ठीक है ना। अब ये जो काट कूट के फेंकने वाला प्रोसेस है, ये जो काट कूट के फेंकने वाला प्रोसेस है, इस प्रोसेस को आप नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ने वाले हो, ठीक है, आज नहीं पढ़ोगे, ठीक है। Inheritance of character is also affected by promoter and regulatory sequence of a structural gene, ठीक है। कैरेक्टर्स किस तरीके से इनहेरिट हो रहे हैं, इन सब चीजों पे, अ, ये जो आपका प्रमोटर और, अ, स्ट्रक्चरल जीन के जो रेगुलेटरी सीक्वेंसेस हैं, ठीक है, इन सबसे उसका फर्क पड़ता है, इन सब का फर्क उसके ऊपर पड़ता है, ठीक है। Hence sometime the regulatory sequences are loosely defined as regulatory genes even though these sequences do not code for any RNA और प्रोटीन। कई बार कई बार जो रेगुलेटरी सीक्वेंसेस हैं, जो स्ट्रक्चरल जीन वाला आपका जो पार्ट था रेगुलेटरी जीन वाला, इसके अंदर जितने भी सीक्वेंसेस हैं ये किसी भी आरएनए के लिए कोड नहीं करते, कोई प्रोटीन नहीं बनाते, ठीक है, कोई भी फंक्शन नहीं करते, ठीक है। जो आ, कुछ कुछ इस तरीके से लूजली अरेंज्ड टाइप का जो मटेरियल होता है, पूरा का पूरा सारा का सारा यूजफुल नहीं होता, सब कुछ सब कुछ आरएनए नहीं बनाता, पूरा का पूरा कोड जो है वो प्रोटीन के लिए कोड नहीं करता, ठीक है। तो कुछ वाला मटेरियल जो कि किसको, जिसको क्या वर्ड यूज कर रहे हैं कि भाई that those sequences, those regulatory sequences which are loosely defined as regulatory genes, ठीक है, uh, uh, तो उनका जो uh, पूरा एक ट्रांसफॉर्मेशन है, उनका जो transcription की प्रोसेस है, उनसे जो क्या बनना चाहिए था, आरएनए बनना चाहिए था, प्रोटीन बनना चाहिए था, वो सब नहीं होगा, ठीक है। तो ये थी कहानी आपकी, ठीक है, ये थी कहानी आपकी जिसमें मेनली आपको जिस चीज के ऊपर फोकस करना था वो पूरी कहानी में से आपकी transcription यूनिट के ऊपर कि स्ट्रक्चरल जीन क्या है, प्रमोटर क्या है और टेम्पलेट क्या है, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान देना था किस चीज के ऊपर, एक्सॉन्स और इंट्रॉन्स के ऊपर ये देना पड़ेगा क्योंकि इनको आके आपको यूज करना है, काटना है, जोड़ना है, है ना। और क्या ध्यान देना था आपको, आपको पोलैरिटी पे ध्यान देना था कि टेम्पलेट स्ट्रैंड की पोलैरिटी क्या रहने वाली है और कोडिंग स्ट्रैंड की क्या रहने वाली है। और क्या ध्यान देना था आपको, आपको ये ध्यान देना था कि जो आरएनए बनेगा उस आरएनए में जो कोड बनेगा वो क्या होगा, वो कोड हमेशा कोडिंग सीक्वेंस के जैसा कॉपी पेस्ट होगा, बस थाइमिन को हटा के यूरेसिल लगा देना यार, क्योंकि कोडिंग स्ट्रैंड जो है वो डीएनए का स्ट्रैंड है, तो उसके डीएनए डीएनए के पास का हिसाब का काम है, उसके पास आपको क्या बनाना है, आरएनए बनाना है, आरएनए के पास क्या होता है, यूरेसिल होता है, तो बस आप यू लगा देना टी को हटा के, सब कुछ सेट हो जाएगा, ठीक है। तो बस इतना ही आज की लेक्चर में से आपको ध्यान देने की चीजें हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर पढ़ेंगे अपन, ठीक है। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बताऊंगी कि ये जो प्रोसेसिंग ऑफ आरएनए है ये कैसे हो रही है, ठीक है। तो the process of transcription will goes on. आज हमने transcription का Part 1 पढ़ा है, नेक्स्ट लेक्चर में पार्ट 2 पढ़ेंगे जिसमें मैं आपको बताऊंगी कि आरएनए की प्रोसेस प्रोसेसिंग कैसे होती है, ठीक है, मैच्योर आरएनए कैसे बनाते हैं हम, ये जो काटा पीटी जोड़ा जाड़ी करनी है ना अपन को, एक्सॉन जोड़ने हैं, इंट्रॉन काट के फेंकने हैं, ये सब कर लेंगे अपन उसके अंदर, ठीक है। तो चलो बस फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye, take care everyone.